हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आज हम अपने backyard में डीआईवाई फेंसिंग करेंगे, क्योंकि बिल्डर्स की तरफ से फेंसिंग अभी अगले साल तक नहीं होगी। ये न्यू एरिया है, अभी ग्रास भी इसमें न्यू लगी है एंड न्यू लगने के बावजूद भी कुछ कितने लोगों की ग्रास जल गई है, आप देख सकते हैं येलो येलो हो रही है, क्योंकि ये लोग दिन में धूप में पानी देते हैं, पानी लगाते हैं। जबकि उसमें लिखा हुआ था, उन्होंने इंस्ट्रक्शन भी दी थी कि तो अर्ली मॉर्निंग करें या फिर पाँच बजे के बाद करें, धूप में पानी नहीं दें, फिर भी लोग अपना शावर खोल देते हैं। अच्छा खैर, यहाँ पे जो ये हम डीआईवाई प्रोजेक्ट है, ये इसका नाम है प्रोजेक्ट इब्राहिम। इब्राहिम के लिए स्पेशली फेंसिंग कर रहे हैं हम लोग डीआईवाई, because इसको बाहर रहने का, घूमने का बहुत शौक़ है। और ये मुझे लेके, क्योंकि हस्बैंड तो बिज़ी होते थे ऑफिस के काम में, तो मुझे ही इसको लेके घुमाना पड़ता था बाहर, कभी प्राम में, कभी ऐसे ही तीन चार चक्कर, पांच चक्कर में जाती थी इसको लेके। और बेचारे हमज़ा को कमरे में बंद करके <laughs> हस्बैंड के साथ ही टॉयज़ वगैरह दे के फिर मैं जाती थी। तो फिर और पीछे backyard में फेंसेस नहीं थी, तो ये हर किसी के घर में भाग जाता था और, और जिधर भी पानी खुला होता था ना, बस वहाँ शावर में जाके खड़ा हो जाता था। तो विदाउट फेंसिंग तो पीछे इसको छोड़ ही नहीं सकते थे हम लोग। तो यहाँ पे ये प्रोजेक्ट इब्राहिम कर रहे हैं हम लोग, कंप्लीट कर रहे हैं, ताकि इसको आराम से घर में काम भी करते रहे। तो इसको मैं बॉल्स वगैरह, टॉयज़ वगैरह दे के पीछे छोड़ देती हूँ, तो खेलता रहता है। और ये जो ग्रीन कलर की नेट है और ये जो स्टिक्स हैं ब्लैक कलर की, जिसके साथ ये फेंसिंग कर रहे हैं, ये हम लोगों ने रोना स्टोर से ली है। बहुत ही आ, कम बजट में, लो बजट में ये फेंसिंग हो गई आराम से। इन्होंने काफ़ी मेहनत करी है हस्बैंड ने, बट अच्छा कर दिया है, अच्छी फेंसिंग टेम्परेरीली अच्छा हो गया है, बट ओरिजिनल फेंसिंग तो I think next summer में ही लगेगी। और फिर backyard में बच्चों को इंगेज करने के लिए कुछ ना कुछ रखना भी था, तो ये वाटर टॉय लेकर आए हैं, because आजकल समर्स आई हुई है तो हर जगह कॉस्टको में, वॉलमार्ट में, हर जगह ही समर्स टॉय आए हुए हैं। और इब्राहिम को वैसे पानी से खेलने का बहुत ज़्यादा ही शौक़ है, जहाँ भी पानी मिलता है बस ये उधर ही चला जाता है। और इवन ग्लास में भी अगर थोड़ा सा पानी बचा है तो उसमें हाथ डाल के खेलता है। एंड I think बच्चों को खेलने देना चाहिए। हम लोग बच्चों को रोकते हैं कि कपड़े गंदे हो जाएंगे, हाथ गंदे हो जाएंगे, और बच्चों को खेलने नहीं देते। जैसे बच्चे खेलना चाहते हैं, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों से उनको एक्सप्लोर करते हैं, मिट्टी से खेलते हैं, पानी से, पत्थरों से, नेचुरल चीज़ों से खेल के ग्रो होते हैं तो बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि हम लोग मतलब जो एटीज़ और नाइन्टीज़ के बच्चे थे वो इसी तरह खेल के बड़े हुए हैं, हर चीज़ से बाहर आउटडोर एक्टिविटीज़ करके। बट अब जो ये टू थाउज़ेंड के बाद के बच्चे हैं, जेन ज़ी के, जेन ज़ेड के जो बच्चे हैं, वो इस तरह की एक्टिविटीज़ से दूर ही हैं। और ज़्यादातर हम ख़ुद हम लोग जो अपने बच्चों को बस के कपड़े गंदे ना हो और हाथ गंदे ना हो और इस गंदी चीज़ घर ना फैले, इन सब चक्करों में ना बच्चों को बस बिठा के रखते हैं और बच्चों को समझते हैं ये बड़े हैं और ये बस बैठे रहेंगे, ना ये घर गंदा करेंगे ना ये ख़ुद को गंदा करेंगे, और उनको मोबाइल दे देते हैं। इवन मैंने ख़ुद भी ऐसा बहुत करा है, बट अब मैं ऐसा नहीं करती हूँ। मैं इब्राहिम अगर जो भी करना चाहता है मैं उसको खेलने देती हूँ, मिट्टी हो पानी हो। और ये वाला टॉय कितना अच्छा है, इसमें बॉल जो स्लाइडिंग बहुत अच्छी एक्टिविटी है। तो मतलब एक डेढ़ घंटा अगर मैं इसको निकाल देती हूँ ना बैकयार्ड में, तो तकरीबन आधे से एक घंटा तो ये खेलता रहता है, इतना इंजॉय करता है। और जिस दिन मौसम थोड़ा ठंडा होता है उस दिन पानी नहीं डालती, बट जिस दिन बहुत धूप होती है उस दिन इसमें पानी भी डाल देती हूँ। इवन पूरा गीला कर लेता है ख़ुद को, बट it's okay, बच्चे नहीं खेलेंगे तो कौन खेलेगा। और इन नेचुरल चीज़ों से हमने बच्चों को इतना दूर कर दिया, अब यही सारी चीज़ें जो है वो थेरेपी में आ रही हैं। वाटर थेरेपी होती है बच्चों की, मॉन्टेसरी में आप जो लोग मॉन्टेसरी से रिलेटेड है उन्हें पता होगा, सैंड थेरेपी होती है, एक बॉक्स में मिट्टी भरते हैं, उसमें बच्चों को देते हैं हाथ डालें, थेरेपी होती है। हालांकि ये नेचुरल चीज़ें हैं और हमने इनको दूर कर दिया है बच्चों से। तो अभी देखें धूप है तो मैंने पानी डाल के दे दिया है, तो खेलते रहते हैं। मैं अपना किचन में काम करती रहती हूँ, बहुत ईजी हो गया है। तो।
तो ये तो था बच्चों के लिए सारा सेटअप और अब ये सेटअप जो हस्बैंड कर रहे हैं, ये बड़ों के लिए कर रहे हैं, ये टेंट लेकर आए हैं बैठने के लिए शाम में ताकि हम जब तक समर्स हैं और आउटडोर बैठ सकते हैं तो हम बैकयार्ड में बैठ के शाम की चाय वगैरह भी इंजॉय कर लें। और और क्योंकि अक्सर अभी अब मैं आपने देखा होगा कि जब यहाँ पे Canada में धूप होती है ना तो बहुत तेज़ धूप होती है अभी। हाँ क्योंकि और वो धूप लगती भी है क्योंकि यहाँ पे यूवी रेज़ जो है ना यहाँ की बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बहुत स्ट्रॉन्ग है। और पाकिस्तान में भी बहुत तेज़ धूप होती है बट I think बीच में मिट्टी या पोल्यूशन की वजह से ना स्किन पे इतना लग फील नहीं होता। और लेकिन यहाँ पे अगर आपने दो दिन भी सन ब्लॉक नहीं लगाया तो तीसरे दिन ऐसा लगेगा कि आप अपनी एज से बहुत बड़े लगने लगेंगे, आपकी स्किन पूरी ख़राब हो जाती है क्योंकि यहाँ की जो यूवी रेज़ है उसके बीच में कोई पोल्यूशन वगैरह नहीं है I think इस वजह से बहुत फ़र्क पड़ता है। तो इसीलिए ये टेंट लगा रहे हैं ताकि हम लोग बैठें, जब तेज़ धूप हो तो थोड़ी सी प्रोटेक्शन भी हो जाए और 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 कोई आने भी वाला है पाकिस्तान से, कोई आ रहा है, कौन आ रहा है ये मैं आपको इस वीडियो में नहीं बताऊंगी। जो भी मेरे थोड़े बहुत सब्सक्राइबर्स हैं और वीडियो वॉच करते हैं उनके लिए सरप्राइज़ है, सरप्राइज़ है कि कौन आ रहा है। और बस कोई आ, मतलब बच्चे बहुत हैप्पी होने वाले हैं और हम लोग भी बहुत एक्साइटेड हैं और वेट कर रहे हैं उस दिन का और यकीन नहीं हो रहा। आप लोग ज़रूर देखिएगा मेरी वीडियो, नेक्स्ट वीडियो शायद जो मैं डालूँ उसमें आप लोगों को बताऊँगी। और ये देखिए सारा सेटअप हस्बैंड ने करा है, टेंट वगैरह लगाया है। और फिर जो डाइनिंग टेबल एक एक्स्ट्रा पड़ी हुई थी घर में जो हम लोगों ने पहले ले ली थी, छोटी सी थी तो फिर हमने नेक्स्ट दूसरी ले ली, तो इसको अब बाहर रख दिया है मैंने। और बैकयार्ड का फर्नीचर नहीं लिया अभी तो डाइनिंग टेबल से काम चल गया, अच्छा लग रहा है ये भी।
और आजकल बस हम इन्हीं सब तैयारियों में लगे हुए हैं, क्योंकि बहुत सारी तैयारियां अभी भी करनी हैं और कुछ चीज़ें आइकिया से भी मैं लेकर आई हूँ, वो आप लोग को, आप लोग के साथ शायद नेक्स्ट वीडियो में मैं शेयर भी करूँ। आइकिया शॉपिंग हॉल काफ़ी सारी चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें चाहिए थी मुझे, तो वो सारी चीज़ें लेकर आई हूँ। और ये लाइट हम लोगों ने लगाई थी घर के बाहर फ्रंट एरिया पे, विंटर्स में लगाई थी जब स्नो पड़ रही थी बहुत, और क्रिसमस के दिनों में लगाई थी हमने। तो बस अभी इसको वेब तो वैसे ही बहुत लंबे दिन होते हैं, नौ नौ बजे तक अंधेरा होता है, तो इस ही लाइट को फिर पीछे बैकयार्ड में हस्बैंड ने लगाया है टेंट में। अभी आप लोग को दिखाऊंगी, बहुत अच्छा लुक आ रहा था, लुक आ रहा है बहुत अच्छा। और हस्बैंड भी बहुत ज़्यादा खुश हैं, बहुत एक्साइटेड हैं, बहुत सारे काम डेली बेसिस पे वो कर रहे हैं और बहुत सारे कर लिए हैं, बहुत अभी काफ़ी सारे काम रहते हैं जो अभी करने हैं, अभी सेटिंग वगैरह करनी है, रूम सेट करना है, काफ़ी सारी चीज़ें, पिलो, कंफर्टर, ये सारी चीज़ें लेकर आनी है अभी। और यहाँ मैं और हस्बैंड मिलके लाइट्स लगा रहे हैं। बरिहा भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है और वो रोज़ पूछती है, उसको डेट बताई हुई है कि जुलाई की इस डेट को आएंगे, तो वो रोज़ पूछती है कि वो जुलाई कब आएगा, <laughs> नाइन जुलाई कब आएगा, जुलाई नाइन कब आएगा मम्मा। और आप लोग कमेंट सेक्शन में गेस करिएगा कि कौन आ रहा है, और देखते हैं आप लोग गेस कर पाते हैं सही या नहीं। यहाँ पे हम लोगों ने लाइट्स लगा दी हैं और बस ये था पूरा बैकयार्ड का लुक। और आज Canada डे था, छुट्टी थी सबकी, लेकिन हस्बैंड की छुट्टी नहीं होती। ये ऑफिस के बाद ही सारा काम कर रहा है, अभी छः बजे के बाद ही सारा ये काम शुरू किया है, क्योंकि हस्बैंड का जो ऑफिस है वो यूएस में है और ये भी यूएस के लिए काम करते हैं। तो Canada में इतनी छुट्टियां आती हैं, कभी विक्टोरिया डे, इतने लॉन्ग वीकेंड्स आते हैं। ये भी बहुत लॉन्ग वीकेंड था, सैटरडे संडे और मंडे तीनों दिन छुट्टी थी। मतलब सैटरडे संडे तो होती ही है और मंडे को Canada डे था, बट हस्बैंड की नहीं थी। तो ये बहुत बड़ा एक ड्रॉबैक है कि इनकी जॉब Canada की नहीं है, तो Canada में जितनी छुट्टियाँ होती हैं वो उसमें हस्बैंड की कोई छुट्टी नहीं होती। देखें ये हमारे नेबर्स ने फायरवर्क्स किए थे Canada डे के लिए। It is just like हमारे लिए फोर्टीन अगस्त है, इनके लिए first of July Canada day है, और हमारे लिए भी मतलब also equally excited for Canada Day. And sir मैं आपको बैकयार्ड का लुक दिखाती हूँ नाइट में।
Wow, can you
hmm.